नमस्कार, मैं दीपाली, आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ और देखते हैं आज का दिन यानी कि 23 सितंबर 2023 कैसा जाने वाला है। चलिए बात करते हैं मेष राशि वालों के लिए। मेष राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन सामान्यतः जाएगा, कुछ खास उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। परिस्थितियां करियर वाइज कहें या फाइनेंशियली कहें आपके लिए अनुकूल हैं। पॉजिटिविटी आपने अपने लिए बना ली है, इसी तरह से चलते चलिए, आपको सब तरफ से अपने लिए सुख सुखद अनुभव देखने को मिलेगा। जो लोग प्रॉपर्टी में निवेश करने की सोच रहे थे उनके लिए आज के दिन कुछ ना कुछ नई अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। वृषभ राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए कुछ ना कुछ चिंता से भरा हो सकता है। ख़ास तौर पे सेकेंड हाफ के दौरान आपको आपके परिवार पक्ष की तरफ से कुछ ना कुछ चिंता हो सकती है, या अगर परिवार के साथ कोई कॉन्फ्लिक्टिंग सिनेरियो चल रहा था तो वहाँ पर भी आपको आज के दिन सचेत रहने की ज़रूरत है। अगर आपका कोई भी मामला कोर्ट परिसर में चल रहा है, वहाँ पर आज के दिन आपको नेगोशिएट करने की सिचुएशंस पर ध्यान देना चाहिए। कार्य क्षेत्र में परिस्थिति अनुकूल रहेगी, लेकिन आज के दिन सचेत होकर चलेंगे तो ज़्यादा अच्छे तरीके से परिस्थिति पर कंट्रोल बना पाएंगे। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। मिथुन राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए पॉजिटिविटी से भरा हो सकता है। आज के दिन अगर आप सूझबूझ का परिचय कार्य क्षेत्र में देंगे तो आपके लिए अच्छे अनुभव भी होंगे। साथ ही साथ पराक्रम में वृद्धि और आपके कार्य क्षेत्र में आपकी उपस्थिति होने के कारण आज के दिन आपको कहीं ना कहीं से रिवॉर्ड या रिकग्निशन की सिचुएशन भी आते हुए देखने को मिलेगी। साथ ही साथ आज के दिन पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी, मन भी आपका शांत रहेगा, लेकिन आज के दिन थोड़ा सा डिसिप्लिन अप्रोच लेकर और पेशेंटली चीज़ों को हैंडल करने की आपको कोशिश करनी चाहिए। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन अपने मन को, विचारों को पॉजिटिविटी के साथ आगे लेकर बढ़ते हुए आप कुछ ना कुछ अपने और अपने परिवार के लिए बना पाएंगे, क्रिएट कर पाएंगे। क्रिएटिव एक्यूमेन भी आज के दिन आपका हायर साइड पे रहेगा। जो लोग बिजनेस में निवेश करना चाहते हैं उनके लिए भी पॉजिटिविटी बनी रहेगी, मन उनका शांत रहेगा, विचारधाराएं उनकी प्रबल रहेंगी। साथ ही साथ आज के दिन आपका कोई निकटतम संबंधी आपको एक विशेष राय दे सकता है। बहुमूल्य राय मिलने के साथ साथ आज के दिन अगर आप उस पर एग्जीक्यूट भी करेंगे तो आपके लिए परिस्थितियां अनुकूल बने बनेंगी। बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। आपके लिए सिचुएशंस अनुकूल रहेंगी, सामान्यता रहेगी परिस्थिति। आज के दिन निवेश करने से बचना चाहिए। जो पुराने आपने निवेश को लेकर डिसीजंस लिए हैं उसी अप्रोच को चलते हुए पॉजिटिविटी को बनाए रखें। साथ ही साथ लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव साझा होता हुआ नजर आएगा तो आज के दिन आपको धैर्य का परिचय देना है। कार्य क्षेत्र में भी आज के दिन आपको पेशेंटली अप्रोच करते हुए सारे कॉन्फ्लिक्टिंग सिनेरियो को एड्रेस करना है। लंबे समय से अगर आपको लगता है कि कोई आपका परामर्श आप किसी को देना चाह रहे थे, परिवार के किसी सदस्य को, और वहाँ पर नेगेटिविटी आ रही थी, तो अब वो सिचुएशंस पॉजिटिव होती हुई नजर आएंगी। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए शुभता से भरा हो सकता है।
आज का दिन आपके कॉन्फिडेंस लेवल में इजाफा लेकर आएगा। आज के दिन अगर आप चीज़ों को एम्ब्रेस करके चलेंगे, पॉजिटिव अप्रोच रखेंगे तो आपको सब तरह से कुछ ना कुछ गुड न्यूज़ देखने को मिलेगी या सुनने को मिलेगी। कार्यक्षेत्र में आज के दिन आपका रोल एलिवेशन हो सकता है, प्रोफाइल अपलिफ्ट हो सकती है। नौकरी चेंज करने के इच्छुक हैं तो कहीं ना कहीं से नई कोई सिचुएशन आ सकती है या कहीं से कोई जॉब अपॉर्चुनिटी भी आपके सामने आ सकती है। प्रीमाइसेस चेंज करना चाहते हैं या घर नया लेना चाहते हैं, प्रॉपर्टी में निवेश करना चाहते हैं तो आज का दिन अच्छा माना जाएगा। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए सामान्यता जाएगा, कुछ खास उतार चढ़ाव चीज़ों में देखने को नहीं मिलेगा। मन आपका शांत रहेगा। आज के दिन आप अपने और अपने परिवार के लिए कोई महत्वपूर्ण डिसीजन ले सकते हैं और वो डिसीजन छोटी मोटी गेट टुगेदर से संबंधित भी हो सकता है या कुछ नया निवेश भी आप कर सकते हैं। दोनों ही डिसीजन अगर आप आज के दिन लें या लॉन्गर टर्म की आप प्लानिंग करें, आपकी परिस्थिति को अनुकूल बनाकर जाएगा, क्योंकि परिवार के साथ बिताया गया वक्त हो या परिवार के लिए लंबे समय की प्लानिंग हो, दोनों ही सिचुएशंस आपके जीवन में चल रहा जो ऑनगोइंग स्ट्रेस है उसको बैलेंस कर सकता है। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। वृश्चिक राशि वालों, आपके लिए सिचुएशंस पॉजिटिव हैं, मन आपका शांत है। साथ ही साथ आज के दिन कार्यक्षेत्र में आपको किसी व्यक्ति विशेष की तरफ से पॉजिटिविटी भी मिल सकती है और अगर आपका इंक्रीमेंट या जॉब चेंज की सिचुएशन चल रही थी, वहां पर भी आपको कोई ना कोई शुभ संकेत या इंडिकेशन मिलेगा। कोई व्यक्ति विशेष आपको बहुमूल्य राय देकर आपके जीवन में चल रही कोई करंट सिचुएशन से आपको निकाल सकता है। आपके मेंटोर से भी आज के दिन अगर आपको कोई हेल्प मिलती है तो मैं कहूँगी उसको आपको लेना चाहिए। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। धनु राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करिए, मन को शांत रखिए। सब तरफ से अपने मन को शांत रखते हुए अगर आप कोई पॉजिटिव निर्णय लेना चाहते हैं जो परिवार के सभी सदस्यों के लिए, पूरे परिवार के लिए अनुकूलता लाए, तो आज के दिन सबका आपको विचार लेते हुए, सा, सारे मतों का ध्यान रखते हुए एक स्ट्रॉन्गेस्ट आपको डिसीजन लेना चाहिए जो लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल स्टेबिलिटी आपके परि, पूरे परिवार के लिए ला सकता हो। साथ ही साथ आज के दिन स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं आपको सेकेंड हाफ के दौरान सता सकती हैं, तो थोड़ा सा आपको सचेत रहने की ज़रूरत है। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। मकर राशि वालों, आपके लिए सिचुएशन सही रहेंगी, विचारधाराएं आज आपकी प्रबल रहेंगी, कॉन्फिडेंस लेवल में आप इजाफा होते हुए देखेंगे। पारिवारिक तनाव आज आपसे दूर होता हुआ नजर आएगा। कुल मिला के आज का दिन पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करने का माना जा सकता है, नई शुरुआत करने का भी माना जा सकता है। लंबे समय से चल रहा कोई भी पारिवारिक तनाव अब कोई ना कोई निष्कर्ष पे पहुंचने वाला है, इसलिए आज के दिन आपको अपने धीरज का परिचय देने की ज़रूरत है। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कुंभ राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए पॉजिटिविटी से भरा हो सकता है अगर आप सूझबूझ का परिचय देते हुए किसी ठोस निर्णय पर आएं। साथ ही साथ आज के दिन अगर आप ऋण संबंधी किसी प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं तो उसका रास्ता निकलते हुए नजर आएगा या आपको ऋण को रीपेमेंट करने की कोई ना कोई सिचुएशन या परिस्थिति आपके सामने आ सकती है। कलेक्टिवली अगर देखा जाए तो आपके लिए परिस्थितियां अनुकूल हैं। मन को शांत रखिए, आगे चलते चलिए, जिससे कि आप सब तरफ से अपनी चीज़ों में पॉजिटिविटी देख पाएँ।
बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। मीन राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपका सामान्यतः जाएगा। कुछ खास उतार चढ़ाव चीज़ों में देखने को नहीं मिलेगा। जैसे चल रही हैं चीज़ें या परिस्थिति वैसे ही चलाइए। हाँ, हालांकि आज आपका स्वास्थ्य बेहतर होता हुआ नजर आएगा, लेकिन अगर आप स्वास्थ्य संबंधी चिंताओं से दूर जाना चाहते हैं तो आज के दिन आपको कुछ ना कुछ एक अपने लाइफस्टाइल में चेंज लाने की कोशिश करनी चाहिए। लंबे समय से चल रहा कोई अगर जॉब को लेकर या आर्थिक स्थिरता को लेकर कोई डिसीजन लेना चाह रहे थे और निष्कर्ष पर नहीं पहुंच रहे थे तो अब वो सिचुएशन आपके लिए पॉजिटिव होती हुई नजर आएगी। आज का दिन आपके और आपके परिवार के लिए कोई ना कोई शुभ संकेत या good news at the end of the day लेकर आ सकता है। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।